नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। हम कर रहे थे परीक्षा की तैयारी और जब भी परीक्षा की तैयारी की बात आती है तो Abhipsa की बात आनी तो जरूरी है। छत्तीसगढ़ बोर्ड के लिए हमारा काम चल रहा है कक्षा 12वीं की भौतिकी के लिए आपकी परीक्षा की तैयारी कराना। इसके अलावा सारे विषयों पर आपको हमारे शिक्षक मिल जाएंगे जो कि यूट्यूब पर और हमारे एप्लीकेशन दोनों जगह पर उपलब्ध हैं। हमारे एप्लीकेशन में जाने पर आपको मिशन 2023 नाम का एक सेगमेंट दिखाई देगा, जहां पर से आप <clears throat> सारे के सारे वीडियोस जो है वो देख सकते हैं। इसके अलावा आपको एडिशनल सब्सटेंसेस मिलते हैं, एडिशनल कंटेंट मिलते हैं, जैसे कि mind map, short notes, important questions और वन टू वन मेंटरशिप। तो हम लोगों ने क्या बातें की थी, भूचुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थ, और इस विषय पर हम लोगों ने बहुत सारी बातें कर ली हैं। इन बातों के सिलसिले में जब आखिरी बार हम मिले थे तब हम लोगों ने प्रतिचुंबकीय पदार्थों के बारे में बातें की थी। प्रतिचुंबकीय पदार्थों के बारे में बात करने के बाद में हम लोगों ने पारमाणविक स्तर पर जाकर उसके बारे में चर्चाएं की और आज हमारा जो है चर्चा का विषय वो अनुचुंबकीय पदार्थ होंगे। अब ये अनुचुंबकीय पदार्थ होते क्या हैं और इनका जो है काम करने का तरीका क्या है, आइए हम इसमें जो है इसी बात पर चर्चा कर लेते हैं। जब भी किसी अनुचुंबकीय पदार्थ को एक यू आकार की नली में डालकर और उस पर जो है चुंबकीय क्षेत्र जो है अप्लाई किया जाए, उस पर चुंबकीय क्षेत्र लगाया जाए, तो ये पदार्थ आ, उसकी ओर बढ़ने लगते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर अनुचुंबकीय पदार्थों के लिए जो आ, मतलब यहाँ पर जो ऊपर वाला आ, स्तर है, ऊपर वाला जो लेयर है जो चुंबक के पास है, वह दूसरे स्तर से ऊपर दिखाई दे रहा है। इसका मतलब ये है कि ये पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र की ओर आकर्षित हो रहे हैं, यानी कि यह कम चुंबकीय क्षेत्र से अधिक चुंबकीय क्षेत्र पदार्थ की क्षेत्र की ओर गति करने लगेंगे। अगर हम इसके अंदर से गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की बात करें तो बाहर की तुलना में इसके अंदर चुंबकीय फ्लक्स का मान अधिक होता है। यहाँ पर से ज़्यादा से ज़्यादा चुंबकीय बल रेखाएं गुजरने का प्रयत्न करती हैं। अब हमें ये समझना है कि ऐसा होता क्यों है। तो अनुचुंबकीय पदार्थों की परिभाषा क्या है कि वे पदार्थ जो चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर क्षेत्र के समांतर होकर क्षीण चुंबकत्व धारण कर लेते हैं और शक्तिशाली चुंबक के सिरे के पास ले जाने पर उसी की ओर आकर्षित होते हैं। जबकि प्रतिचुंबकीय पदार्थ में क्या हो रहा था, प्रतिचुंबकीय पदार्थ में ये प्रतिकर्षित हो रहे थे, लेकिन यहाँ पर ये आकर्षित हो रहे हैं। अब इनके आकर्षण का कारण क्या है, उससे पहले हम जो है जान लेते हैं कि manganese, platinum, aluminium, oxygen, sodium, copper, ये सभी के सभी जो है अनुचुंबकीय पदार्थों की कैटेगरी में आते हैं।
अब हम लोगों को ये समझना है कि अनुचुंबकीय पदार्थों का ये आ, मतलब बिहेवियर होता है तो होता क्यों है। तो चलिए हम लोग जो है बात कर लेते हैं परमाणुक स्तर पर। सबसे पहले जो है हम प्रतिचुंबकीय पदार्थों के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। प्रतिचुंबकीय पदार्थ वे पदार्थ हैं जिसके परमाणु में किसी भी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो समान ऊर्जा पर स्तर पर हैं वो जोड़े में है। ऐसी स्थिति में जब जो है हम इलेक्ट्रॉनों को देखते हैं और बाह्य चुंबकीय चुंबकीय क्षेत्र नहीं लगा होता है तो ये दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन क्योंकि एक ही समान त्रिज्या के कक्षक में गति कर रहे हैं, इसलिए इनके द्वारा जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है वह परिमाण में एक बराबर होता है। लेकिन क्योंकि ये विपरीत दिशा में गति कर रहे हैं, जैसा कि हम लोगों ने आफबाउ के इलेक्ट्रॉन में कक्षक के वितरण की जब बात करी थी, तो क्योंकि इन दोनों के जो है गति करने की दिशा विपरीत है, इसलिए इनके द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र जो है विपरीत दिशा में गति करने के कारण क्या होता है, एक दूसरे को कैंसिल कर देता है। तो सामान्य स्थिति में प्रतिचुंबकीय पदार्थ जो है किसी भी चुंबक की भांति व्यवहार नहीं कर रहा होता है, लेकिन जैसे ही हम बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में इसको जो है लेकर आते हैं तो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में लाते ही यहाँ पर एक विशेष प्रभाव उत्पन्न होता है, और वो क्या होता है कि बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में लाने पर इस पर जो है चुंबकीय बल लगने लगता है और एक इलेक्ट्रॉन अपनी कक्षा से छोटी कक्षा में और दूसरा इलेक्ट्रॉन अपनी कक्षा से बड़ी कक्षा में जो है घूमकर गति करने लगता है। ऐसी स्थिति में इन दोनों द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्रों की तीव्रता जो है वो असंतुलित हो जाती है और विपरीत दिशा में, मतलब बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की विपरीत दिशा में इसके अंदर चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होते हैं, जिसके कारण यह प्रतिकर्षित यानी कि रिपेल होने लगता है बाह्य चुंबकीय क्षेत्र से। लेकिन जब हम जो है अनुचुंबकीय पदार्थों की बात कर रहे हैं, ऐसी स्थिति में आप हाइड्रोजन एटम की बात फिर से कर लीजिए। हाइड्रोजन परमाणु में क्या होता है, एक ही इलेक्ट्रॉन होता है और एक ही इलेक्ट्रॉन होने के कारण इसमें जो है एक बहुत ही क्षीण लेकिन एक नेट चुंबकीय क्षेत्र होता है। तो नेट चुंबकीय क्षेत्र यहाँ पर हमको नजर आता है। अब बोर मैग्नेटॉन के हिसाब से जो है ये N H divided by four pi M E, ये कुल मिला के यहाँ पर जो है कुल चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के लिए जो है यहाँ पर मान है। ठीक है, अब हम लोग क्या देखते हैं, ये म्यू का मान है, वैसे ये म्यू का मान है। अब हम लोग क्या देखते हैं कि एक इकलौता हाइड्रोजन अगर हम लोग देख रहे होते तो उसमें कुछ को अपनी मूल चुंबकीय प्रवृत्ति होती है, लेकिन ऐसे पदार्थों को जब हम जो है बहुत ज़्यादा आयतन में या बहुत अधिक संख्या में एक साथ रखते हैं तो इनके सबके अपने अपने चुंबकीय क्षेत्र जो है कुछ इस प्रकार से व्यवस्थित होते हैं या बोला जाए अव्यवस्थित होते हैं कि इस पदार्थ में अपनी कोई मूल चुंबकशीलता नहीं होती है। लेकिन जैसे ही हम इसे बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में ये पदार्थ अपने अपने परमाणु इस प्रकार से व्यवस्थित करने लगते हैं कि ये बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के अनुदिश होकर जो है एक साथ व्यवस्थित हो जाते हैं और इसमें कुछ मूल चुंबकशीलता हमें नज़र आने लगती है। ये मूल चुंबकशीलता असल में दो प्रकार की चुंबकशीलता का जो है योग होता है, जिसमें एक होती है बाह्य चुंबकीय क्षेत्र जो लगाया गया है और उसके साथ साथ इन पदार्थों का जो है खुद अलाइन होके यानी कि खुद घूम करके चुंबक के <coughs> भांति व्यवहार करने से इनकी अपनी चुंबकशीलता, इन दोनों को जोड़ देने से हमें कुल चुंबकशीलता प्राप्त होती है, जो कि मूल चुंबक मतलब बाह्य चुंबकीय क्षेत्र से अधिक होती है। मतलब ये पदार्थ जो है स्वयं ही चुंबक की भांति व्यवहार करने लगते हैं और उसी तरीके से इसके अंदर जो है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता यानी कि फ्लक्स जो है वो बाहर की तुलना में अधिक हो जाता है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने देखा। अब इसके गुणधर्म समझ लेते हैं। पहली बात यह है कि शक्तिशाली चुंबकों द्वारा आकर्षित होने वाले हैं, क्योंकि ये शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में ही व्यवस्थित हो जाते हैं। अब इसको जो है आ, किसी चुंबकीय क्षेत्र में स्वतंत्रता पूर्वक लटका देंगे तो वह घूमकर चुंबकीय क्षेत्र के समांतर हो जाएगा और समांतर हो जाने के बाद में यहाँ पर जो है हमको उत्पन्न चुंबकीय ध्रुव भी दिखाई देने होंगे जो विपरीत दिशा में उत्पन्न होते हैं। अगली बात क्या है, जब किसी अनुचुंबकीय पदार्थ को असमान चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाए, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ देखा, तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र जो है यहाँ पर तीव्र है और यहाँ पर नहीं है, तो वह तीव्र क्षेत्र की ओर बढ़ने लगता है। यही बात हम लोगों को यहाँ पर दिखाई दी कि अधिक तीव्रता वाले भाग की ओर बढ़ने लगेगा, चलने लगेगा। और यदि ध्रुवों के बीच की दूरी बढ़ा दें तो द्रव बीच में दबकर किनारों पर ऊपर उठ जाता है। मतलब ये है कि मान लिया जाए कि हम लोगों ने इसको एक कटोरे में हम लोगों ने अनुचुंबकीय पदार्थ रखा, पहले वो ऐसा था, लेकिन जो है अब हम लोगों ने क्या किया कि अब हम लोगों ने यहाँ पर उत्तरी ध्रुव और यहाँ पर दक्षिणी ध्रुव इस प्रकार से जो है व्यवस्थित कर दिया, तो ये भी जो है यहाँ द्रव का जो है स्तर इस तरीके से हो जाएगा, बीच में दब जाएगा और किनारों से उठ जाएगा। ये क्या कर रहा है, ये तीव्र चुंबकीय क्षेत्र की ओर आकर्षित हो रहा है। ठीक है, अब इसके बाद में जो है हम क्या देख रहे हैं कि यू नली में इसका जो है क्या प्रतिक्रिया होती है, यह हम लोगों ने देख लिया। इसकी चुंबकशीलता एक से थोड़ी कम हो, अधिक होती है, जबकि हम लोगों ने क्या देखा था कि प्रतिचुंबकीय पदार्थों की चुंबकशीलता एक से थोड़ी कम होती है। तो यहाँ पर जो है हमको सूत्र मिला म्यू आर बराबर एक धन काई एम, और ये इसकी, इसका मान जो है एक से थोड़ा अधिक होगा तो हमको चुंबकीय तीव्रता जो है या चुंबकन तीव्रता जो है अधिक मिलेगी। अब अनुचुंबकीय पदार्थों की प्रकृति अल्प किंतु धनात्मक होती है, जबकि प्रतिचुंबकीय पदार्थ कैसे थे, वो जो है बहुत थोड़ी सी चुंबकीय प्रवृत्ति थी लेकिन वो ऋणात्मक थी, वह बाह्य चुंबकीय क्षेत्र से कम चुंबकीय क्षेत्र अपने अंदर विकसित होने दे रहा था। अनुचुंबकीय पदार्थों की चुंबकीय प्रवृत्ति चुंबकन क्षेत्र के परिवर्तन से अप्रभावित होती है, मतलब यदि हम चुंबकन क्षेत्र के परिवर्तन कर देंगे तो उससे इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा और इनकी तुलना ध्रुवीय परावैद्युतांक से भी की जा सकती है। इस विषय की जो है चर्चा खत्म होती है। आप सभी को धन्यवाद जो आप लोगों ने हमें इतना स्नेह दिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी किया और शेयर भी किया। अब हम जो है <coughs> इसके पूर्व प्रश्न पत्रों से जो है उठाकर प्रश्नों को पढ़ना चालू करेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे साथ क्योंकि अब होने वाली है एग्जाम की बातें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।